हेलो बच्चों, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो आपके मिड सेशन डीटीएस के एडवांस का जो सॉल्यूशन है वो हम देखने जा रहे हैं केमिस्ट्री में। टॉपिक इसका है chemical bonding, hydrogen, gaseous state, thermodynamics, thermochemistry. तो यहाँ पर हम पर्टिकुलरली गैसियस स्टेट, थर्मोडायनेमिक्स और थर्मोकेमिस्ट्री का सॉल्यूशन देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पैराग्राफ टू से, जो कि आपको एक मोनोमीटर का क्वेश्चन दे रखा है। तो क्वेश्चन जो है वो अपने पास इसमें क्वेश्चन नंबर पहले देख लेते हैं थ्री, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आपको देखो एक मोनोमीटर दे रखा है और a manometer contains a liquid of density 5.44 gram per centimetre cube is attached to a flask containing a gas. आपको इस तरीके से जो है वो डायग्राम दिया है और इसमें जो है ये कितना है, ये है 38 सेंटीमीटर। क्लियर है बात। फिर आपको ये दे रखा है कि भैया ऊपर से प्रेशर 1 एटीएम यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। If the same liquid is used in barometer to measure the atmospheric pressure, then what will be the length of the liquid column which exerts pressure equal to 1 atm? ठीक है कि अगर इसी लिक्विड को जो है वो एक तरीके से हम बैरोमीटर में काम में ले तो हाइट कितनी मिलेगी, आपको ये पूछ रखा है। तो बैरोमीटर में आपको पता होना चाहिए pressure equal to rho G H के इक्वल होता है, ठीक है। ये हमारे पास प्रेशर होता है। तो आपको एच की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो H equal to P by rho G. तो प्रेशर जो है वो तो होना चाहिए वन एटीएम, और वन एटीएम का मतलब एक तरीके से अपने पास one point zero one three two five into ten to the power five pascal, ये हो गया प्रेशर वन एटीएम, है ना। क्योंकि सारे के सारे आपको जो है वो हाइट कैलकुलेट करनी है, तो या तो सबको एक ही सिस्टम में लो, एमकेएस में लो या सीजीएस में लो। तो मैं एमकेएस सिस्टम काम में ले रहा हूँ। रो की वैल्यू जो है वो आपको दे रखी है लिक्विड की डेंसिटी 5.44, अब ये ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, तो ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब को पहले आपको बदलना पड़ेगा केजी पर मीटर क्यूब में। तो भैया इसको केजी पर मीटर क्यूब में चेंज करूंगा तो ये केजी और ये हो गया पर मीटर क्यूब, और फिर जो है वो मल्टीप्लाइड बाय जी, जी की वैल्यू आ गई टेन, या फिर अगर क्योंकि एग्जैक्टली सॉल्व करना है तो इसको जी को भी आपको एग्जैक्टली ही लेना पड़ेगा, कितना 9.8। इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा हमारे पास 190 सेंटीमीटर, ये मीटर में आएगा जिसको हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो इसका मतलब ये है कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो अपना क्या है, करेक्ट है। तो ये है अपने पास क्वेश्चन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर, अगेन इसी पैसेज का क्वेश्चन है। आपको ये बोल रखा है कि भैया if gas A undergo thirty percent trimerization, यहां पर जो है गैस का क्या हो जाता है, ट्राइमराइजेशन हो जाता है, यानी गैस के मॉलिक्यूल्स आपस में कंबाइन हो रहे हैं, तो यानी गैस का प्रेशर क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। Then the difference in height of liquid level in two columns is, मतलब यह है कि ये हाइट का डिफरेंस कितना हो जाएगा अगर यहां पर ट्राइमराइजेशन हो जाता है तो। तो अब इस केस में देखना कि जैसे यहां पर अगर प्रेशर कम हो गया ना तो ये उल्टा हो जाएगा लेवल, यानी ये इधर वाला लेवल ऊपर चला जाएगा, इधर वाला कम हो जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए मैं काम करता हूं कि मेरे पास जो है वो मैं पहले इसको, सारा काम हमें मरकरी की टर्म में करना होता है, तो पहले मैं इस लिक्विड को मरकरी से रिप्लेस करके ये चेक कर लेता हूं कि इस गैस का एटमॉस्फेरिक प्रेशर की टर्म में प्रेशर है कितना, इनिशियल प्रेशर कितना है। तो मैं काम करता हूं पहले तो इस हाइट को मैं मरकरी की टर्म में लेके चला जाता हूं, तो मैं इसको लिखूंगा rho one H one is equal to rho two H two, ठीक है। तो इस केस में इसका डेंसिटी इनिशियल दे रखा 5.44, हाइट अभी दे रखी है 32, और मरकरी की जो डेंसिटी है वो होती है 13.6, और मरकरी की टर्म में यहां पर मेरे पास हाइट आ जाएगी कितनी, H2, ठीक है। तो इसको सॉल्व करूंगा तो ये मेरे पास H2 की वैल्यू आएगी कितनी, 15.2 सेंटीमीटर। कहने का मतलब इस लिक्विड की जगह अगर मरकरी होता तो आपको इतने ही प्रेशर पर हाइट मिलती कितनी, 15.2। तो अब मैं गैस का प्रेशर निकाल लेता हूं तो इसका एफबीडी बनाऊंगा। देखो जी, ये अपने पास मान लो कॉलम है, अब मरकरी की टर्म में इसकी हाइट कितनी है 15.2, ऊपर से लग रहा है पी एटीएम, ठीक है, नीचे से अपने पास लग रहा है क्या पी गैस, और खुद का पी एच जी किधर लगेगा, नीचे की तरफ लगेगा। तो इन this case मैं ऐसा बोल सकता हूं कि P gas is equal to P ATM plus P H G. Clear है बात? तो पी एटीएम तो कितना है 76 सेंटीमीटर ऑफ एच जी, और ये कितना आ गया, ये आ गया भैया 15.2। क्लियर है बात? तो यहां से ये जो है वो अप्रोक्सीमेटली मेरे पास ये 2 और ये 1 और ये आ जाएगा 91.2। क्लियर है? तो 91.2 सेंटीमीटर ऑफ एच जी ये गैस का प्रेशर है, और इसको सॉल्व करूंगा तो ये जो है वो अपने पास आएगा 1.2 एटीएम, यानी कि अभी इनिशियली जो गैस का प्रेशर है वो है 1.2 एटीएम, ठीक। ये मेरे को कैलकुलेट करना था। अब जो है वो कंडीशन ऐसी डालती कि गैस जो वो ट्राइमराइज हो गई और इसका जो वो 30% जो वो किसमें चला गया, A3 में चला गया। तो मैं चेक कर लेता हूं गैस का नया प्रेशर कितना होगा। तो अब देखना जरा कि इस केस में मैं ऐसा बोलूंगा कि 3A is converting into A3, ठीक है। अभी ये 1.2 है, ये 0 है, अब इसका 30% जो है वो किसमें चला गया, A3 में चला गया। तो इन this case ये हो जाएगा 1.2 माइनस 1.2 का 30%, तो ये कितना हो गया 0.36। तो 0.36 जो है इसमें से 1.2 माइनस 0.36 इसका इसमें कन्वर्ट हो गया, इसके 3 से इसका 1 बनता है तो इसका 0.36 बाय कितना बनेगा, 3 बनेगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करूंगा तो ये तो आएगा 0.84 और ये आ जाएगा 0.12, ठीक है। तो अब देखो जरा कि अब कंटेनर में अपने पास दो चीजें हैं, एक तो A है, एक A3 है, इसका प्रेशर तो 0.84, इसका प्रेशर 0.12 और टोटल प्रेशर जो है वो हमारे पास कितना हो जाएगा 0.96 एटीएम। यानी अब जो गैस का प्रेशर है ना ये हो गया कितना 0.96 एटीएम। क्लियर है बात? अब देखना ध्यान से कि अभी सारी सारी चीजें जो है मरकरी की टर्म में चल रही है, तो मैं वापस से जो है वो मेरे पास गैस का नया प्रेशर आ चुका है 0.96, तो मैं लिखूंगा वही केस के P gas is equal to P ATM plus P H G. Clear है? मैं काम करता हूं अगेन पी एच जी जो है वो कैलकुलेट कर, करूंगा यहां से, तो ये तो मेरे पास आ गया 0.96 into seventy six is equal to, ये मेरे पास आ गया 76 प्लस पी एच जी। क्लियर है बात? तो यहां से मैं अगर पी एच जी निकालूंगा तो पी एच जी जो है वो मेरे पास आएगा 3.04 सेंटीमीटर। कहने का मतलब यह है कि अगर गैस ट्राइमराइज हो जाए और इस लिक्विड की जगह मरकरी है तो मरकरी कॉलम की हाइट जो है ये यहां से माइनस का आएगा। माइनस का आने का मतलब यह है कि ये लेवल जो है ऊपर नीचे हो चुका है, अब ये लेवल ऊपर है, ये वाला लेवल नीचे है, ठीक है ना। तो ओवरऑल जो है वो मेरे पास जो है मरकरी कॉलम की हाइट 3.04 सेंटीमीटर मिलेगी, लेकिन आपको तो लिक्विड कॉलम की हाइट पूछी है, मरकरी कॉलम की हाइट देखो ये भी ऑप्शन में है लेकिन आंसर ये नहीं है, आपको तो जो है वो लिक्विड कॉलम की हाइट पूछी है। तो अब वापस से इस मरकरी को आपको लिक्विड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मैं अगेन बोलूंगा देखो rho one H one is equal to rho two H two, तो रो वन जो है वो तो मेरे पास लिक्विड का डेंसिटी है 5.44 और इस केस में एच वन कि भैया अगर मरकरी कॉलम की टर्म में हाइट 3.04 है तो उस लिक्विड की टर्म में हाइट कितनी होगी वो मेरे को H1 निकालना है। H2 की वैल्यू 13.6 और रो टू की वैल्यू 13.6 और H2 की वैल्यू अब 3.04, तो यहां से अब H1 की वैल्यू जो है वो निकल के आएगी 7.6 सेंटीमीटर। यानी अब मामला उल्टा हो गया है और जो हाइट दोनों का डिफरेंस है वो 7.6 सेंटीमीटर आएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो क्या है, करेक्ट है। तो एक बार क्वेश्चन को आप वापस से रिवाइंड करें, रिवाइंड करके समझे और बाद में जो है वो एक बार चेक करना क्वेश्चन को। उम्मीद करते हैं आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला सेक्शन में क्वेश्चन नंबर 4 है, आपको बोल रहा है कि निम्न में से सही कथन का चुनिए, चुनाव कीजिए। Which of the following statements are correct, कितने सही है इनमें से। तो पहला बोल रहा है it is not possible to compress a gas at a temperature below TC. देखो कि क्रिटिकल टेम्परेचर क्या होता है, वो टेम्परेचर जिससे ज्यादा टेम्परेचर अगर आपने रखा तो गैस जो है वो लिक्विड में चेंज नहीं हो सकती, इससे कम पर तो लिक्विड में चेंज हो सकती है, लेकिन टेम्परेचर अगर टीसी से ज्यादा रखा है तो गैस जो है बिल्कुल भी लिक्विड में चेंज नहीं होगी, चाहे आप प्रेशर कितना भी कर दो। तो आपको बोल रहा है कि it is not possible to compress a gas at a temperature below TC. ना बिलो तो हम कर सकते हैं, इसका मतलब first statement is incorrect. Second बोल रहा है at a temperature below TC the molecules are close enough for the attractive force to act and condensation occurs. मतलब ये है एक तरीके से आपको ये बोल रहा है टेम्परेचर कम है तो मॉलिक्यूल्स पास पास आएँगे, टीसी से टेम्परेचर कम है मॉलिक्यूल्स पास पास आएँगे, और मॉलिक्यूल्स पास पास आएँगे अट्रैक्शन बढ़ेगा। और भैया कंडेंसेशन जो होता है वो किस कारण होता है? अट्रैक्शन के कारण ही तो होता है। तो इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। फिर आपको बोल रहा है no condensation takes place about TC, बिल्कुल सही बात है। मैंने अभी आपको ये स्टेटमेंट बताया है कि टेम्परेचर अगर टीसी से ज्यादा है तो कुछ भी कर लो, कितना भी प्रेशर लगा दो, वो गैस जो है वो लिक्विड में चेंज नहीं हो सकती, ये भी ठीक है। Due to higher kinetic energy of gas molecules about TC, बिल्कुल टेम्परेचर अगर क्रिटिकल टेम्परेचर ज्यादा है, मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी, उनके बीच में रिपल्सिव फोर्स इफेक्टिव होंगे, और जब तक रिपल्सिव फोर्स इफेक्टिव है कंडेंसेशन नहीं होगा। It is considered as super critical liquid, बिल्कुल ये सही स्टेटमेंट है कि इनको जो है वो क्योंकि टीसी ज्यादा है तो उसको सुपर क्रिटिकल फ्लूइड हम बोल सकते हैं या सुपर क्रिटिकल लिक्विड बोल सकते हैं। तो स्टेटमेंट फोर्थ भी करेक्ट है, तो second third fourth statement correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो आगे आपको बोल रहा है the reversible expansion of a gas and gas, और आइडियल गैस है, under adiabatic isothermal condition shown as. देखो जी कि हमें ये पता है कि ऊपर वाला ग्राफ जो है ये तो किसका है, ये तो है आइसोथर्मल का, स्लोप कम है। एडियाबेटिक में क्योंकि गामा का डिफरेंस आता है इसलिए स्लोप ज्यादा होगा, तो ये वाला ग्राफ किसका है, ये है भैया एडियाबेटिक का, ठीक है। तो अब इस केस में जो है वो आपको बोल रहा है कि भैया कौन सा स्टेटमेंट सही है, आपको यही बोला होगा। तो सबसे पहले T1 और T2, देखो जी ये T1 है यहां पर और ये T2 है, और ये आइसोथर्मल प्रोसेस है, और आइसोथर्मल प्रोसेस है तो T1 T2 के तो बराबर होगा, ठीक है। और अगर हम बात करें T1 और T3 की, ये T1 और T3, ठीक है, तो भैया ये T1 है initial temperature of isothermal adiabatic, दोनों का सेम है, यानी दोनों को एक ही टेम्परेचर से आपने क्या किया, एक तरीके से आपने दोनों को, अ, एक्सपेंड किया है, दोनों को एक ही टेम्परेचर से एक्सपेंड किया है। तो अगर दोनों को सेम टेम्परेचर से, अ, एक्सपेंड करोगे तो बेसिकली जो है वो, अ, ये उल्टा होगा, यानी कि टेम्परेचर जो है ना एडियाबेटिक में वो क्या होता है, वो डिक्रीज होता है, एक्सपेंशन में डिक्रीज होगा टेम्परेचर, यानी कि T1 की वैल्यू जो है वो ज्यादा होगी, T3 की वैल्यू क्या होगी, कम होगी। याद रखें एडियाबेटिक एक्सपेंशन में, एडियाबेटिक एक्सपेंशन में टेम्परेचर डिक्रीज होता है, कंप्रेशन में टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज होगा, क्योंकि जैसे ही आप कंप्रेस करोगे तो जितना भी वर्क डन है वो सारा किसमें चेंज होगा, हीट में कन्वर्ट हो जाएगा, इसलिए टेम्परेचर वहां पर इंक्रीज होगा। तो यहां पर ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। फिर आपको आगे बोल रखा है कि W isothermal is greater than adiabatic, ये तो सही बात है क्योंकि हमें ये चीज पता है कि भैया जितना एरिया पीवी ग्राफ का जो एरिया है वही तो वर्क डन होता है, तो एरिया कहां ज्यादा मिल रहा है, आइसोथर्मल में ज्यादा मिलेगा, तो ये तो ठीक है, ये भी ठीक है। और लास्ट है delta S isothermal is greater than delta S adiabatic. भैया एडियाबेटिक प्रोसेस तो आइसो एंट्रोपिक प्रोसेस होता है, जहां पर एंट्रोपी की वैल्यू जो है delta S change in entropy zero होता है, जबकि आइसोथर्मल प्रोसेस में एंट्रोपी चेंज जीरो नहीं होता। डेल्टा एस इक्वल टू क्या बोलते हैं, N R L N T two by T one, T two by T one.
ठीक है, और plus N C V L N V two by V one. तो अगर आप देखोगे आइसोथर्मल है तो ये टर्म जीरो हो जाएगी, तो आपको डेल्टा एस पॉजिटिव मिलेगा, इसका मतलब आइसोथर्मल में डेल्टा एस ज्यादा मिलेगा। ये ठीक है, ये ठीक है और ये भी ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर जो है वो सिक्स, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन लग रहा है क्योंकि कैलकुलेशन जो है वो इसमें बहुत ज्यादा है। आपको बोल रहा है if heat of formation of C two H six gas, यानी सी टू एच सिक्स की हीट ऑफ फॉर्मेशन आपको दे रखी है माइनस का 85 किलो जूल पर मोल। तो एक काम करता हूं, मैं सी टू एच सिक्स के लिए हीट ऑफ फॉर्मेशन की रिएक्शन लिखूंगा। मैं कैसे लिखूंगा कि भैया देखो, carbon graphite plus two carbon graphite three H two gas is converting into C two H six, और ये क्या है, ये गैस। इसका डेल्टा एच, इसको मैं डेल्टा एच वन बोल देता हूं, और डेल्टा एच वन मेरे को गिवन है माइनस का 85, ठीक है जी, ये आपको दे रखा है। फिर आपको बोल रहा है heat of formation of C three H eight. अब सी थ्री एच एट के लिए क्या लिखूंगा, three carbon gas four H two gas is converting into C three H eight gas. इसको डेल्टा एच टू मैं बोल देता हूं, ये दे रखा है माइनस का कितना, वन जीरो फोर। क्लियर है बात। फिर आगे आपको ये बोल रखा है कि डेल्टा एच नॉट यानी सॉलिड से गैस में जाएगा, जब कार्बन जो है वो सॉलिड से गैस में जाएगा, एक तरीके से ये सब्लिमेशन है, है ना। ये आपको दे रखा है कार्बन सॉलिड प्लस, ये एक्चुअल में जी जो लिखा है ना, ये गैस नहीं है, ये ग्रेफाइट है, और ग्रेफाइट जो है वो सॉलिड स्टेट में है, है ना। तो मैं इसको जो है वो ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, तो यानी इसको मैं जो है वो सॉलिड स्टेट में लिख देता हूं तो ज्यादा ठीक रहेगा। तो इसको जो है वो मैं टू सी सॉलिड लिखूंगा, इसको मैं थ्री सी और ये सॉलिड लिखूंगा, और C solid to C gas, इसका डेल्टा एच आपको दे रखा है कितना है भैया जी, ये है seven one eight kilo joule पर मोल, ठीक है। अब आपको आगे ये बोल रखा है कि and heat of formation of hydrogen atom is two one eight. अब मुझे हाइड्रोजन एटम का हीट ऑफ फॉर्मेशन करना है तो एच टू इस कन्वर्ट एक मोल बनाना है और थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट से बनाना है। ये अपने पास इस रिएक्शन का heat of formation delta H दे रखा है कितना, टू वन एट, ठीक है। इतना इंफॉर्मेशन दे दिया। तो अब आपको देखो बॉन्ड एंथैल्पी के बारे में कुछ डेटा पूछे है। तो सबसे पहले तो मैं एच एच की बॉन्ड एंथैल्पी निकालता हूं। तो देखो कि हीट ऑफ रिएक्शन को बॉन्ड एंथैल्पी के टर्म में अगर हम लेके जाएं तो हम क्या बोलेंगे, हम ऐसा बोलेंगे कि इस रिएक्शन के लिए delta H equal to half into bond enthalpy of H H, ऐसे ही बोलूंगा। तो यहां पर bond enthalpy of H H ये आ जाएगा, इसका डेल्टा एच तो है टू वन एट इंटू टू, तो यानी फोर थर्टी सिक्स, यानी कि डेल्टा एच यानी कि enthalpy, bond enthalpy of H H is four thirty six kilo joule, यानी कि थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है, फोर्थ वाला अपने आप क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है।
अब दो चीजें मुझे निकालनी है, एक तो मुझे निकालनी है enthalpy of bond enthalpy of carbon carbon bond, second is bond enthalpy of carbon hydrogen bond, और वो एंथैल्पी निकलेगी इन तीनों की हेल्प से, ठीक है। तो देखिएगा इसको जो है वो, क्योंकि मुझे बॉन्ड एंथैल्पीज निकालनी है तो मैं इसको यहां पर ले आता हूं क्वेश्चन को। हमारे पास क्वेश्चन ऐसा हो गया। अब भैया बॉन्ड एंथैल्पी निकालने के लिए हमें एक चीज का ध्यान रखना होता है कि ये जो है सारे के सारे जितने भी अपने पास सब्सटेंस है, एक रिएक्शन के जितने भी कंपोनेंट है, वो सारे के सारे गैसियस स्टेट में होनी चाहिए। और गैसियस स्टेट में लेके जाने के लिए मुझे इसको और इसको जोड़ना पड़ेगा, इसको और इसको दोनों को जोड़ना पड़ेगा। तो अगर इन दोनों रिएक्शन को जोड़ूंगा, जोड़ने से पहले आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि यहां पर जो है वो ये टू सॉलिड है, तो टू गैस आना चाहिए, तो नीचे वाले को दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये करता हूं मैं मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास मल्टीप्लाई करके बाद में जोड़ूंगा तो टू सी और ये gas three H two gas is converting into C two H six gas, ठीक है। अब इसका डेल्टा एच वन मेरे पास है, मैं डेल्टा एच वन को एक बार डेल्टा एच वन ही बोल देता हूं, और मैंने इन दोनों को जोड़ा है और दो से मल्टीप्लाई करके जोड़ा है, तो ये जो है वो जब जोड़ूंगा तो प्लस मेरे पास आ जाएगा चौदह सौ छत्तीस। क्यों? क्योंकि इसको दो से मल्टीप्लाई किया है मैंने, ठीक है ना। तो ये इसका मेरे पास डेल्टा एच आ गया ओवरऑल रिएक्शन का। फिर जो है वो अगर मैं इस रिएक्शन को जो है यहां पर तीन सॉलिड है तो मुझे इसको तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इस बार, ठीक है। तो तीन से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास रिएक्शन आएगी three carbon gas plus three hydrogen, sorry four hydrogen, ठीक है, क्योंकि चार है ना, तो four hydrogen gas is converting into C three H eight gas. और इसकी एंथैल्पी मेरे पास थी कितनी, डेल्टा एच टू प्लस, अब तीन से मल्टीप्लाई किया है तो ये आएगा अपने पास फिफ्टी फोर अप्रोक्सीमेटली जो है वो कितना आ गया भैया, इतना, ठीक है। तो यहां पर दोनों रिएक्शन के लिए हमने डेल्टा एच की वैल्यू निकाल ली। ध्यान रखिए मेरे पास डेल्टा एच वन और डेल्टा एच टू पड़ा है, delta H one minus eighty five, तो मतलब कोई चीज यहां पर अननोन नहीं है। अब क्योंकि बॉन्ड एंथैल्पी हमें निकालनी है तो इसको मैं बॉन्ड एंथैल्पी की टर्म में लिख लेता हूं। किसी भी रिएक्शन की हीट ऑफ रिएक्शन को बॉन्ड एंथैल्पी की टर्म में लिखने के लिए हम लिखते हैं total bond enthalpy of reactant minus total bond enthalpy of product, ठीक है। तो इसके लिए मैं ऐसे लिखूंगा, देखना कि इक्वेशन बनाते हैं डेल्टा एच वन प्लस चौदह सौ छत्तीस is equal to total bond enthalpy of reactant. यहां कोई बॉन्ड नहीं है, यहां पर तीन बॉन्ड आ गए अपने पास, कौन से, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के माइनस। अब इसकी तरफ देखो, यहां पर जो एक बॉन्ड तो है मेरे पास कौन सा, कार्बन कार्बन का, और छह बॉन्ड है मेरे पास कौन से, कार्बन हाइड्रोजन के। अब याद करो अभी मैंने जो है वो ये निकाला था bond enthalpy of hydrogen hydrogen, इसका डेटा अपने पास पड़ा है कितना, चार सौ छत्तीस। तो ये वाला जो डेटा है ना, ये वाला डेटा ये तो चार सौ छत्तीस है, चार सौ छत्तीस, डेल्टा एच वन की वैल्यू है ये माइनस का एटी फाइव। तो यहां पर दो चीजें अननोन हो जाएगी इस इक्वेशन में, एक तो कार्बन कार्बन, एक कार्बन हाइड्रोजन, ठीक है। तो एक तो इक्वेशन ये बन गई, सेकंड इक्वेशन मैं यहां से बनाऊंगा तो यहां पर मेरे पास आएगा डेल्टा एच टू प्लस इक्कीस सौ चौवन इज इक्वल टू, यहां कोई बॉन्ड नहीं है और चार बॉन्ड है मेरे पास कौन से, कार्बन चार बॉन्ड तो है हाइड्रोजन हाइड्रोजन के, और हाइड्रोजन हाइड्रोजन का डेटा है कितना 436 माइनस उस तरफ जो है वो इस बार मेरे पास दो बॉन्ड तो है कार्बन कार्बन के सी थ्री एच एट में, और फिर माइनस चार बॉन्ड, आठ बॉन्ड ओवरऑल मेरे पास है कौन से, कार्बन हाइड्रोजन, ठीक है। तो देखो यहां पर ये वाला जो है वो मेरे पास है कितना 436, ये वाला है माइनस का कितना देर का है 104, ये वाला माइनस का 85। तो अब देखो दो इक्वेशन है मेरे पास और दो ही अननोन चीजें हैं, तो यहां से दोनों की वैल्यू सॉल्व करोगे तो निकल के आएगी, और ये सॉल्व जो है वो किया हुआ है इसलिए ओवरऑल जो है वो वैल्यू जो है वो फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन के अकॉर्डिंग आएगी। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, इक्वेशन आप वीडियो को रिवाइंड करें, इक्वेशन दोबारा नोट करें, फिर उसको सॉल्व करें, तो आप सॉल्व करोगे तो कार्बन कार्बन तो आएगा 345 और कार्बन हाइड्रोजन आएगा कितना 1414। तो इसमें जो है फर्स्ट सेकंड और थर्ड तीनों ऑप्शन क्या है सही है। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपके समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास question number 5, section D, integer type question है। आपको बोल रहा है the time taken for a certain volume of a certain gas to diffuse through a small hole was 2 minute. ठीक है भैया, कोई भी अपने पास कोई गैस हो सकती है और उसको जो है वो 2 मिनट का टाइम लगता है कुछ सर्टेन वॉल्यूम को डिफ्यूज होने में। Under similar condition an equal volume of oxygen took 5.65 minute to pass, what is the molar mass of gas. तो गैस का मोलर मास क्या होगा, देखिएगा सीधा सा कंसेप्ट क्या मैं बोलूंगा volume of gas divide by time taken by gas into यहां पर आ जाएगा वॉल्यूम ऑफ O2 और ऊपर चला जाएगा टाइम टेकन बाय O2, नीचे तो आ जाएगा M गैस, ऊपर आ जाएगा M O2, ठीक है ना। कि rate of diffusion in terms of diffused volume, तो volume diffused by time taken. अब दोनों का जो है वो वॉल्यूम क्या है सेम है, क्योंकि इक्वल वॉल्यूम, तो वॉल्यूम तो सेम हो गया, बस टाइम टेकन को कंसिडर करना है। तो ऑक्सीजन गैस जो है वो कितना 5.65 मिनट इसको लग रहा है, और जो गैस है उसको इतना ही वॉल्यूम डिफ्यूज होने में 2 मिनट का टाइम लग रहा है, is equal to under the root M gas आपको निकालना, और ये कितना हो गया, ये हो गया अपने पास 32, ठीक है। ऑक्सीजन का कितना होता है 32 होता है, और 5.65 स्क्वायर करोगे तो ये भी जो है वो कितना आएगा 32 ही आएगा। तो एम गैस की वैल्यू यहां से निकल के आएगी कितनी 4, तो आंसर हम भरेंगे 0 4। तो ये है क्वेश्चन नंबर 5, सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है क्वेश्चन नंबर 6, देखिएगा आपको ये बोल रहा है A B, A two and B two are diatomic molecules if the bond enthalpy of A two A B B two are in ratio one ratio one ratio point five, ठीक है, and enthalpy of formation of A B from A two and B two is minus hundred. देखो जरा, सबसे पहले तो हम इसके हीट ऑफ फॉर्मेशन की रिएक्शन लिखेंगे, तो half A two plus half B two is converting into A B. याद रखें कि हीट ऑफ फॉर्मेशन को जब भी हम डिफाइन करते हैं तो हम हमेशा ये बोलते हैं कि एक मोल बनाते हैं और थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट से बनाते हैं, तो इसलिए एक मोल की रिएक्शन मैंने लिखी है, और इसका डेल्टा एच आपको दे रखा है कितना, माइनस का 100। क्लियर।
The bond enthalpy of A two is, तो आपको A2 की बॉन्ड एंथैल्पी निकालनी है, अभी चेक करते हैं। तो पहले तो मैं इसको जो है वो डेल्टा एच को बॉन्ड एंथैल्पी के टर्म में लिखता हूं, तो half bond enthalpy of A A plus half bond enthalpy of B B minus bond enthalpy of A B, ऐसा हम लिखेंगे। तो अब देखो आपको जो रेशियो दे रखा है उस रेशियो से हम सबको बीबी और एबी को ए ए की टर्म में लेके जाएंगे, तो आपको bond enthalpy of A A divide by bond enthalpy of BB, ये रेशियो जो है वो ए ए और ये बीबी, ये रेशियो दे रखा है one by one by two, है ना, वो पॉइंट फाइव का मतलब वन बाय टू हो गया ना। तो बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ बीबी इसकी जगह आप लिख सकते हो bond enthalpy of A A by two. Clear है बात? तो यहां पर मैं लिखूंगा डेल्टा एच जो कि कितना माइनस का सौ इज इक्वल टू माइनस का half bond enthalpy of A A, है ना, और इसकी जगह प्लस हाफ तो ऑलरेडी था, और इसकी जगह मैं लिख लेता हूं bond enthalpy of A A by two और माइनस। अब देखो जी इन दोनों का जो रेशियो है, इन दोनों का जो रेशियो है वो तो कितना है वन रेशियो वन, तो इसका मतलब मैं बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ ए बी की जगह बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ ए ए लिख सकता हूं, तो ये तो आया bond enthalpy of A A. Clear है? तो यहाँ एक ही अननोन है, माइनस का हंड्रेड इज इक्वल टू, ये देखो अपने पास कितना आ गया one by two bond enthalpy of A A plus one by four bond enthalpy of A A minus bond enthalpy of A A. ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा one by two one by four ये हो गया थ्री बाई फोर, ये माइनस का बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ ए ए, तो ओवरऑल बचेगा माइनस का one by four bond enthalpy of A A. तो बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ ए ए निकालोगे तो ये आएगा मेरे पास कितना फोर हंड्रेड, यानी बोले तो four into ten to the power two, और दोनों को जब कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर जो है वो एक्स की वैल्यू कितनी निकल के आ रही है, ये आ रहा है कितना फोर। तो आंसर इसमें हम भरेंगे जीरो फोर। तो ये है क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number seven. A gas undergoes processes A B C D A C. ये गैस जो है वो कुछ इस तरीके से जा रही है, यानी सबसे पहले गई भैया ए से बी, बी से सी, और फिर सी से गया डी, और फिर डी से गया कहां अगेन ए, फिर ए से गया सी। ये ओवरऑल एक साइक्लिक प्रोसेस बन रहा है। ठीक है, आगे आपको बोला वर्क डन बाय गैस। तो देखो हमें पता है कि जो पीवी कर्व का एरिया होता है वही क्या होता है, वर्क डन होता है, तो हमें तो एरिया निकालना है। अब ध्यान से देखना, इसमें दो एक तरीके से मैं साइकिल को डिवाइड कर देता हूं, तो एक तो ये साइकिल बन रहा है। अब ये वाला साइकिल कैसा है, ये वाला साइकिल अपने पास है एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज है तो इसका वर्क डन आएगा पॉजिटिव। तो पहले मैं इसका वर्क डन निकाल लेता हूं। तो W is equal to area, तो ये क्या है, एक अपने पास ट्राइंगल बन रहा है, तो ट्राइंगल के लिए क्या लिखूंगा, one by two बेस, तो इसका बेस जो है वो तो मैं ले रहा हूं कितना, ये बेस जो है वो मेरे पास आ जाएगा 100 किलो पास्कल, तो किलो का मतलब हो गया 1000 पास्कल है, ठीक है, और इनटू वॉल्यूम, तो वॉल्यूम जो है वो आपको लेना पड़ेगा किसमें, मीटर क्यूब में, ठीक है। तो वॉल्यूम देखना कितना आएगा मेरे पास, ये हाइट है इसकी, तो ये हाइट है तो वॉल्यूम यहां पर कितना होगा, 150 होगा, क्योंकि ये जस्ट हाफ है इसका, है ना। तो ये आ गया मेरे पास वॉल्यूम कितना 150 एम एल है, तो ये लीटर में बदल दिया, और एक लीटर जो है वो 10 की घात माइनस तीन मीटर क्यूब के बराबर होता है, तो ये ओवरऑल मेरे पास क्या आ गया भैया, किलो पास्कल, ये कैंसिल हुआ, ये जो है वो सब कुछ कैंसिल हुआ, तो ओवरऑल ये मेरे पास आ गया कितना 7.5। तो W जो है वो यहाँ पर तो आया कितना 7.5, ठीक। फिर जो है वो मेरे पास एक ट्रायंगल और बन रहा है, क्योंकि मुझे पता है टोटल एरिया इस ट्रायंगल का प्लस ये वाला जो ट्रायंगल है, इन दोनों का जो है एरिया आपको निकालना है, इसी का सम जो है वर्क डन होगा। तो यहाँ पर अब मैं इस ट्रायंगल को ध्यान से देख लेता हूँ, ये वाला ट्रायंगल, तो इस वाले साइकिल का जो वर्क डन है वो कैसा आएगा, वो नेगेटिव आएगा। तो अगेन इसके लिए भी वही काम करेंगे, तो क्या लिखूंगा देखना जरा, वन बाई टू, और इसका बेस कितना आ गया अगेन हंड्रेड इंटू ये कितना आया, ये आया थाउजेंड, क्योंकि किलो पास्कल है, और इसकी हाइट जो है वो इस बार देखो ये हाइट होगी, तो हाइट जो है वो कितने आएगी, हंड्रेड ही आएगी। अब सीसी में है तो ये तो आया एमएल में, into ten to power minus three, ये कैंसिल हुआ और कैंसिल हुआ तो ये जो है वो सब कुछ कैंसिल हो गया, ये आ गया अपने पास कितना, ये ओवरऑल जो है वो ऊपर टेन बचेगा, तो टेन बचेगा तो ये आया कितना फाइव, और ये आया माइनस का फाइव, क्योंकि वर्क डन यहाँ नेगेटिव होगा। पहले आया था प्लस का सेवन पॉइंट फाइव, माइनस का फाइव, तो ओवरऑल आएगा कितना टू पॉइंट फाइव जूल। तो आंसर में हम भरेंगे टू पॉइंट फाइव, ठीक है ना। तो work done by gas is two point five joule. Next question की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर है अपने पास एट, लास्ट क्वेश्चन है। तो देखिएगा, डाई एटॉमिक गैस जिसका गामा आपको दे रखा है कितना one point four, does two hundred joule of work when it is expanded isobarically, find the heat given to the gas in the process. देखिएगा गामा आपको दे रखा है वन पॉइंट फोर, बाकी आपको ये तो पता ही है कि डाई एटॉमिक गैस है तो इसके लिए सीवी की वैल्यू हम कितना लिखते हैं फाइव बाय टू आर, ठीक है, और सीपी की वैल्यू हम कितना लिखते हैं, ये लिखते हैं सेवन बाय टू आर, ठीक। अब आपको ये बोल रखा है इसको आइसोबैरिकली जो है वो एक्सपेंड करवाया है और work done by the gas, आपको ये बोला है प्रसार करवाया है तो work done by the gas, तो गैस जो है वो वर्क कर रही है, तो यहां पर मैं W की वैल्यू जो है वो आपको दे रखा है कितना टू हंड्रेड, तो minus P delta V, V two minus V one by the gas है, तो यहां पर माइनस का टू हंड्रेड लूंगा, तो माइनस का P और ये क्या हो जाएगा V two minus V one, तो ये माइनस माइनस कैंसिल हुआ है ना, तो W जो है वो कितना टू हंड्रेड और यहां पर P और ये हो गया V two minus V one. अब ध्यान से देखना, कि आइसोबैरिक प्रोसेस है तो मैं ऐसा लिखूंगा PV2 is equal to N R T two और PV1 is equal to N R T one. तो यहां से V2 की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी क्या, N R T two by P, और यहां पर जो है वो मेरे पास V1 की वैल्यू निकल के आएगी कितनी, N R T one by P. Clear बात। तो अब V, V2 और V1 की वैल्यू अगर मैं यहां रखूं तो 200 is equal to P, और V2 की वैल्यू मैंने अगर रखी तो ये मेरे पास आएगा N R T two by P minus N R T one by P. तो ये P common आके कैंसिल, और अंदर जो है वो अपने पास इक्वेशन बनेगी 200 is equal to N R और ये आया T two minus T one. ठीक, तो मैं अगर T two minus T one की वैल्यू निकालूं जो कि डेल्टा टी है, तो ये आएगा 200 बाई एन आर। मुझे यही वैल्यू चाहिए थी। अब मुझे ये वैल्यू क्यों चाहिए थी, देखिएगा कि मुझे डेल्टा टी की वैल्यू जो है वो मेरे पास आई 200 बाई एन आर। आपको देखो क्या पूछा है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो कि a adiabatic gas does 200 joule of work when it is expanded isobarically, find the heat given to the gas in process. Heat given to the gas in isobaric condition will be equal to delta H. Thermodynamic first law से हम एक्सप्लेन करते हैं इसको कि भैया QP, this is heat given to the system at constant pressure, will be always equal to delta H, and delta H is equal to NCP delta T. तो अगर आपको QP की वैल्यू निकालनी है तो डेल्टा H, डेल्टा H निकालना है तो आपको डेल्टा T चाहिए, N की वैल्यू जो है वो चाहिए और CP की वैल्यू चाहिए। तो CP तो है अपने पास सेवन बाई टू आर, तो यहां पर मैं रख देता हूं N की value N, CP seven by two और ये R, और यहां डेल्टा T कितना है, ये आया two hundred by N R. N से N cancel हुआ, R से R cancel हुआ, ये कितना आ गया है 100, यानी आंसर जाएगा कितना 700 जूल। और अगर जो है वो आंसर हम क्या भरेंगे तो 700.0, this will be the correct answer. तो उम्मीद करते हैं आपका एडवांस का पेपर अच्छा गया होगा। फिर भी किसी प्रकार का कोई भी डाउट रहे तो आप कमेंट में मेंशन करें। CLC के चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.
Good morning students, आज अपन अब बात करेंगे एडवांस के बारे में। एडवांस में जो पेपर इनऑर्गेनिक में जो जो आए हुए हैं क्वेश्चन, उनके लिए बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। पहला एक क्वेश्चन आया अपने पास, एमओटी से दिया गया है। इसमें है which of the following pair have identical bond order. Bond order count करने हैं बेटा अपने को। इसका O2 का बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, O2 plus का 2.5, N2 plus का भी 2.5। तो अपने पास पहला ही अपना आंसर मिल गया। जबकि यहाँ देखें, यहाँ जीरो बॉन्ड ऑर्डर है, इसका कितना है 1 है। जबकि इनमें बात करें इसका कितना आया 2, इसका कितना आएगा 3, इसका आएगा 2, इसका आएगा 3। तो अपना आंसर आ जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा अपना कौन सा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, पैसेज का क्वेश्चन है ये भी। Among the following the incorrect statement, कौन सा स्टेटमेंट बताना है? इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। Magnetic moment of O2 is zero, NO has one unpaired electron in ABM, ABMO, बिल्कुल एबीएम में एनओ में एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है, ये ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट में बॉन्ड लेंथ के लिए बात करें, इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा बेटा? 2.5, इसका आएगा 3, ठीक है। तो इस बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है तो बॉन्ड लेंथ क्या होगी? कम होगी, तो ये स्टेटमेंट सही बता रहा है। एनओ का बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी किससे? एनओ प्लस से, ये स्टेटमेंट भी सही है। कह रहे हैं magnetic moment of N two plus is under root three, N two plus के पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है, तो अपन देखेंगे तो कितना आ जाएगा? अंडर रूट थ्री आ जाएगा। अगर अगला कह रहा है O2 का अणुचुंबकीय आघूर्ण, चुंबकीय आघूर्ण शून्य होता है, ये गलत है बेटा, O2 paramagnetic होती है, इसके पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ, अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट बात करें अपन, मोर देन वन क्वेश्चन है, इसमें देखते हैं। बंद ऊर्जा के लिए सही क्रम का चयन कीजिए। पहला बेटा गलत हो गया, क्योंकि ये पहला इसलिए गलत है क्योंकि एफ टू कहाँ आएगा बंद ऊर्जा में, इस जगह पर आएगा सबसे ज्यादा सी एल टू, फिर बी are to, फिर एफ टू, फिर आई टू। इसमें बंद ऊर्जा बताएं, इसमें ट्रिपल बॉन्ड है, इसमें डबल बॉन्ड है, इसमें सिंगल बॉन्ड है, ये बिल्कुल स्टेटमेंट राइट है। इसमें वही बात, इसमें ट्रिपल बॉन्ड है, इसमें डबल बॉन्ड है, इसमें सिंगल बॉन्ड है, ये स्टेटमेंट भी अपना राइट है, सेकंड भी स्टेटमेंट सही है। इसमें बात करें ओ टू, ओजोन व H two O two, O two में डबल बॉन्ड आएगा, ओजोन में वन पॉइंट फाइव बॉन्ड आएगा और एच टू ओ टू में सिंगल बॉन्ड आएगा, ये स्टेटमेंट भी अपना सही है। तो अपना आंसर आ जाएगा दो तीन चार। नेक्स्ट बात करें, in which of the following there is intermolecular hydrogen bonding, किसमें इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इंटर मतलब दो या दो से अधिक में पाया जाएगा। ऑर्थोनाइट्रोफिनोल, इसमें तो इंट्रा होती है, कौन सी होती है? इंट्रा, जबकि इथेनॉल में कौन सी होती है? इंटर आएगा बेटा, ठीक है। एसिटिक एसिड में भी इंटर होगा, एचएफ में क्या होगा? इंटर होगा इसमें, तो अपना आंसर आ जाएगा second, fourth and third. Next बात करें, निम्न से कौन सी अभिक्रिया एच टू गैस देती है? जिंक की अभिक्रिया डाइल्यूट एच सी एल से कराएंगे तो sodium zincate N A two Z N O two plus H two gas बनती है बेटा। जिंक के एक्वस क्षार के साथ कराएंगे तो भी अपने को क्या बनेगा, सॉरी एच सी एल के साथ Z N C L two बनेगा। यहाँ यहाँ क्या बनेगा, Z N C L two plus H two बन जाएगा अपने पास। यहाँ क्या बनेगा, sodium zincate N A two Z N O two plus H two का फॉर्मेशन आ जाता है। ये वैसे वाटर गैस बनाने का तरीका है, सी ओ प्लस एच टू बनेगी यहाँ पर, ठीक है। एच टू ओ का इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे तो अपन क्या बनेगा, H two plus O two बन जाएगी। तो सभी में अपने को H, अपने को क्या मिल जाएगी, एच टू मिल जाएगी। तो अपना आंसर आ जाएगा वन टू थ्री फोर। नेक्स्ट बात करें, पैसेज में देखते हैं, इंटीजर टाइप देखते हैं। कह रहे consider the following compounds have calculate value P का स्क्वायर माइनस क्यू का square R plus S. P क्या total number of polar compound, polar कौन से कौन से हैं, ये पोलर है, ये भी पोलर है, पोलर है, पोलर, ये भी पोलर है बेटा, ये भी पोलर है और ये भी पोलर है। तो एक को छोड़कर ये नॉन पोलर मिलेगा अपने को, एक को छोड़कर बाकी सारे ही पोलर हैं। तो कितने हो गए पोलर अपने पास, one two three four five six seven हो गए, ठीक है। सात का स्क्वायर करें कितना, forty nine minus Q, Q total number of planar compound, planar compound बात करें, ठीक है। क्यू क्या है, प्लेनर, ये प्लेनर है, एक दो तीन, ये नॉन प्लेनर हो गया तीन चार और ये पांच, पांच प्लेनर हो गए, पच्चीस माइनस के करेंगे, ठीक है। नीचे देखिए आर प्लस एस, आर के total number of non polar compound, non polar कितने हैं बेटा, नॉन पोलर एक है plus total number of non planar compound, non planar कौन से कौन से आ गए अपने पास, एक तो ये नॉन प्लेनर है, एक ये नॉन प्लेनर है, दो और एक तीन, तीन नॉन प्लेनर हो गए। तो अपने पास इसको कैंसिल करोगे कितना आएगा, चौबीस बटा चार कितना आ गया, छह चौक चौबीस, आंसर आ जाएगा सिक्स, ठीक है बेटा। नेक्स्ट बात करते हैं sum of pi P pi D pi bond in SO two and SO three. इसके लिए याद रखना अगर केंद्रीय परमाणु में sp2 संकरण आ रहा है तो एक तो पी पाई पी पाई होगा और एक पी पाई और बचे हुए पी पाई डी पाई होंगे। तो इसमें कितने आएंगे, दो पी पाई डी पाई, इसमें कितने आएंगे, एक पी पाई डी पाई, टोटल आ गया तीन, तो अपना आंसर आ जाएगा जीरो थ्री। नेक्स्ट बात करते हैं कि निम्न में, में पाई बंध क्रम का योग ज्ञात कीजिए। पाई बंध के लिए बात कर रहे हैं बेटा, O2 में पाई बंध कितने आएंगे, O2 plus में 1.5, बॉन्ड ऑर्डर 2.5 होता है। O2 minus में पाई बॉन्ड कितना आएगा, O2 minus का 1.5, 0.5 आ जाएगा, ठीक है। O2 minus two में कितना आएगा, कोई पाई बॉन्ड नहीं है, इसमें सिग्मा आएगा। NO plus में बात करें तो दो पाई बॉन्ड आएंगे, S2 में पाई बॉन्ड का एक करेगा, एक आ जाएगा। C2 में बात करें तो दो पाई बॉन्ड आएंगे, B2 plus में बात करें तो अपने पास 0.5 पाई बॉन्ड आएगा। तो अपने पास कितने हो जाएंगे, दो तीन चार पाँच छः सात और सेवन पॉइंट फाइव अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है। याद रखना B2 plus में point five bond pi bond है, C2 में दो है, S2 में एक है, NO plus में दो है, O2 minus two में कोई पाई बॉन्ड नहीं है, O2 minus one में एक पॉइंट फाइव है, O2 plus में टू पॉइंट फाइव है, तो अपना आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। नेक्स्ट बात करें, calculate the X plus Y for xenon O six minus four. Xenon O six minus four के बेटा बात करें तो इसकी स्ट्रक्चर कैसे बनी हुई है, इसमें संकरण कौन सा हो गया? S P three D two संकरण हो गया। कौन सा? S P three D two संकरण हो गया। ये कह रहे हैं जीनोन ऑफ सिक्स माइनस फोर के लिए एक्स प्लस वाई की गणना की, जीनोन परमाणु के डी कक्ष की कुल संख्या जो बंध निर्माण में भाग लेते हैं। बेटा देखो दो तो पाई बॉन्ड बने, ये पाई बॉन्ड में बनाने में डी कक्ष की यूज आए, ठीक है। इसमें S P three D two हो गया, संकरण हो गया, तो दो ही हो गए, तो टोटल चार डी कक्षक तो आ गए। डी कक्षक कितने हो गए? चार। नेक्स्ट क्या, त्रिकोणीय फलकों की संख्या, त्रिकोणीय फलक अष्ट फल की संरचना में त्रिकोणीय फलक कितने मिलेंगे अपने को? आठ मिलेंगे बेटा, कितने मिलेंगे? आठ। तो अपना आंसर आ जाएगा बारह। तो ये अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। ये क्वेश्चन थे JEE ADV का अच्छा पेपर था, क्वेश्चन का ही क्वेश्चन अच्छे शानदार क्वेश्चन थे, करना। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.